अगरवाल यह ना तुम अगरवाल है ना आशु अगरवाल वेरी इंटेलिजेंट और ब्राइट स्टूडेंट चलो आशु आजो कुछल बस सोच रहे कि मैं में खो ना बुला ले अब पहला क्वेश्चन टाइम सीरीज है 40 माक्स सेकंड क्वेश्चन 20 माक्स और नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन 40 माक्स यह कौन से है नहीं मशीन लॉनिंग है शायद इसी से स्टार्ट करते है चलो ठर्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते है आजो let's take a new turn अभी तक हम लोग first question से स्टार्ट करे थे अब ठर्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते है चलो हाँ क्या बुला जोर से बोलो लोड़ा clean किया जाया आर को यह सब हटाया जाए तुम लोग को नहीं चेना स्क्रिप्ट तो हो गई तुमनों बनाया ही है क्या बुल रही हो कृतिका अगर वोड के विन ऐसका रैंगर भी का उसमास को जाता है उसमाक से तुम पास नहीं हो कि ऐसे भी नहीं मिलता है मतलब ही कुछ किसी और से पूश भी मतलेना आंसर थ्री ए रिकॉर्डिंग ओन किया है मैंने चालो अरे फर्स्ट क्रेस्टन आशू थर्ड क्रेस्टन बट तुम कि नहीं नहीं तुम ही बोलेगा अन अनलिस्ट इस इंवेश्टीटिंग अ लाइफ इस्टान को डेसे पिकॉर्ण को टेसेट अनलिस्टों करें whether the 200 policyholders can be divided into two clusters labeled A and B based on the two variables X1 and X2. So, what did they say? Two variables are 200 policyholders X1 and X2. The analyst is exploring whether 200 policyholders we can divide based on the two variables. अब यह समझना, for example, 200 policyholders है, 200 policyholders है, we have age and gender. X1 is one variable, X2 is another. Age and gender, let's just suppose. Age and claim amount तो नहीं होना चाहिए. Age and gender, एकदम basic तुम लो के लिए मानलो, age, gender, age, occupation, whatever. यह दो variable है. अब इस दो variable के basis पे, can you make two clusters, two homogenous clusters, जहां एक cluster का कोई X1 and X2 का combination होगा, और एक cluster का कोई X1 and X2 का combination होगा, गोट इत? Before answering this question, generate the data set portfolio. So, portfolio is the data, name of the data set in R, using the following code. Seed बोल दिया, data frame बोल है, X1 and normal distribution follow करता है, 3,1 and X2 follow करता है, 2,1 अब दिखो उसको क्या कर रहे है, and 10,1 इसको इन लोग scale कर रहे है, so basically इसको इन लोग scale कर रहे है, हम लोग को उते details में जाना नहीं है, कि यह पूरा क्या होता है, अगर तुम लोग को जानना है, तुम लोग scale function रन करो, और तुम लोग को समझा जाएगा, कि इन उने क्या किया है, चीक है, we can do that, इसको हम ले लेंगे, R में, and portfolio बना लेंगे, चीक है, those who are very inquisitive, क्या बुलते हैं, तुम मेरा ना, ये सही करो पहले तुम, scale में देखो, क्या बोले है, बहुत smart, तो तुम लोग नहीं हो, बढ़ ठीक है, हम लोग क्या कर रहे है, scale में क्या करते है, centering and scaling करते है, minus mean divided by standard deviation, उसमें हम लोग दो अलग normal distribution से values उठा रहे है, 70 values उठा रहे है, normal 4,1 से, and 130 values उठा रहे, normal 10,1 से, तो ये पूरा vector बन गया, इस सारे को मिला के, साथ में scaling कर रहे है, ये कर रहे है, एक ही आएगा न, क्योंकि इसका पूरे कहे की vector बना, got it, चलो, उतना details में जारा नहीं था, पर ठीके चलो, मैंने समझा दिया, portfolio बन गया, X1 and X2 के साथ, if you want to view, you can view, X1 and X2, चिक है, next, in the first stage of the investigation, the analyst decides to assign the first 100 policy holders, in the data set to cluster A, तो analyst अपने आप decide करे है, कि पहले 100 policy holder को, हम लोग cluster A में डालेंगे, रिमेनिंग को B में डालेंगे, construct a new column, in the data set portfolio called, group label stage 1, group label stage 1, containing policy holder, cluster labels defined above, चलो, I should start, answer बोलना start, इसमें हम लोगो क्या करने है, A assign करने है, और, next 100 values उसको B assign करना है, ये column insert करना इस data frame में, कैसे insert करेंगे, हूं, डॉलर यूज़ करके, आर्शू बोलेगा portfolio, अब, क्या है, एक सेकेंड, एक सेकेंड रुको, क्या ये एक vector नहीं है, जिसमें पहला saw value A है, और दूसरा saw value B है, बास इतना क्यों सोचने है, vector create करो न, कैसे create करेंगे एक vector, repeat function यूज़ करके, repeat A how many times, and then again, you create a vector of this entire thing basically, and then again repeat, B hundred times, kattam, object A not found, quotes में देना था, बस, kattam, इसको view देख लो, समझा, पहले तो तुम यही नहीं समझा, करना कि अगर तुम यह समझ जाता, तो आंसर भी कर पाता हूँ, all right, next वाला बताओ, चलो, कर लो अच्छा इसको पहले, प्राची, तुम्हां कॉलेज नहीं है, प्राची, तुम्हां कॉलेज की पहले तक बैठी है, यहां पर, तीधा कॉले, तुम लोग ऐसी भी सोते हैं, यह मौट्निंग में, सब ख़बर है, next आश्यो बोलो, अश्यो फेमस हो जाए एक दम, अगर यह वीडियो यूट्योब पे चलागे, तो और फेमस, people will be searching, who is आश्यो गएवाल, determine the coordinates, X1A and X2A of the center, of the cluster, यह क्या है, center क्या था, समझाओ में को, center of a cluster क्या था, एक cluster में बहुत सारे points है, यह कौन सा chapter का सम्म है, machine learning, थांग ओड, यह कौन सा model है, K means clustering क्यादा है, तो basically, cluster A में अगर 100 values है, उसका आपको मीन निकालना है, 100 values का, मीन of X1, मीन of X2 तो तो तुम्हे क्या मिल जाएगा, center of the cluster मिल गया, यादार है, थोड़ा-थोड़ा तो यादार होगा, और cluster B का center मिल गया, क्या बोलजहे, बोलो, अभी तो सीध़ा वह बोला है, अट इसंस निकालने तो नहीं बोला अभी आपको, अभी तो खाली मीन बोला है, फिर इसके बाद distance बोलेगा, फिर इसके बाद three cluster बोलेगा, फिर वापस mean बोलेगा, फिर वापस distance बोलेगा, तो पहले cluster बनता है, फिर mean निकलता है, फिर mean के साथ distance निकलता है, फिर distance जिसमें सबसे अधा 2 mean निकला, 2 centers निकले, हर point का हर center के साथ distance निकला, जिसके साथ भी minimum है, वो उसमें recluster हो गया, recluster हुआ, वापस mean निकला, वापस, स and then फिर distance निकालते हैं फिर cluster करते हैं तो वो process याद रखो क्या होता है तो center कैसे निकालेंगे बताओ determine x1 a and x2 a करो इबा खुद से जाए बहुत ये basic r है और कुछ नहीं है पहले x1 a बताओ क्या होगा हाँ प्राची बताएगी चलो प्राची बोलो mean of x1 एका क्या है mean of what mean of x1 कौन सा x1 कौन सा x1 जहां पही a है all the a तो indexation नहीं वाक्या basic mean of portfolio dollar x1 का mean निकालना है जहां पे आपका portfolio dollar equals to equals to ए है जहां नहीं नहीं अभी तो नहीं start की है सम्द half in और और जहां पे आपका groups जहां पे आपका groups मजा आ रहे की नहीं पड़के बोलो हाँ machine learning में मजा कैसा है तुम लोग तुम लोग को machine learning क्यों नहीं अच्छा लगता है कितना में को देटा इंट्रेस्टिंग लग रहे है तुम बोलो पढ़ाई से मन उड़ गया है तुम चुप करो ठीक है कॉमा क्यों होगा एक सेकंड अब हे भगवान वीडियो रिकॉर्ड हो रहे है ये वाला क्या है ये क्या है वेक्टरे की डेटा फ्रेम है तो किसका मीन निकालता पुट्फोलियो का पूरा चलो एक्सवन एका वाल्यू देख लो क्या रहे है 2.926 एक काम करो यह ऐसे से हम लोग बना सकते हैं थाकि वाल्यू साथ साथ में आते रहे और इस बेटर आए तो क्योंकि पर्सनली एक्जाम में आइवल्ट सजस्ट्मने पुझाता ना कल ब्रैकेल अला पर्सनली एक्जामम में आइव नुत सीन इन नी एक्जामिनर्स रिपोर्टी अमकी करते हैं बट जब आपको बोला जाए कि return the output, so it's always better you write it separately. और you write print देखे, कुछ भी. चीक है? देखो, I am not saying marks नहीं मिलेगा, but I am not even sure कि marks they deduct or not. I am not sure about that. So it's better to be safe. यह हो गया, same, आप लो B का निकाल लो, चलो. X1, B, अच्छा नहीं, X1, B तो अलग हो जाएगा. X2, A निकालो पहले X2, X1, X2 तो A कुआडिनेट. X1, X2 तो A कुआडिनेट, X1, X2 तो A कुआड ना, X1, A and X2, A. तो यहाँ आपका हो गया, B, A होगा, और E होगा आपका, X2. अगर किसी को नहीं समझ में आ रहे हैं, प्लीज कुएक्ली रेज़ और हैं, इशा क्लियर है, कुषल, क्लियर है, तो तुम लोग लाइफ क्लास में भी नहीं आता है, तुम लोग पीछे चल रहा है, तुम लोग आगे चलने से बोलते हैं, हम लोग पीछे हैं, पीछे चलने से बोलते हैं, हम लोग आगे हैं, मशीन लॉर्णिंग पूरा लाइव हुआ है, पेपर A और पेपर B दोनों, तो क्यों नहीं कर पाया, तुम लोग उससे में जो भी चाप्टर पड़ा था, तुम लोग मेरे साथ करता, तुम लोग चार दिन में सब हो जाता, चार-पाश दिन में, दो दिन लगा पेपर B करने में और तीन दिन लगा हम लोग को पेपर A करने में, पांच दिन में हम लोग के साथ खतम होता, तुम लोग तो में को नहीं बोलना चीए, बट इन लोग तो नया स्टूडेंस हैं इन लोग तुम लोग से आगे हैं हां तुम तुम भी नहीं क्या तुम एकदम ही बेफकूफ है तुम अलग ही कैसे चल रहे हैं को तो यह नहीं समझ में आ रहे हैं बहुत जन नहीं पढ़ पाया था पर नया टॉपिक्स तो माच करना चीछ था ना यह तो एक दम इंडिपेंडेंटन था ग्रूप में भी लिखा था मैंने मारकोव खत्तम मेरा कब का बहुत गलत बात है बितलब लाइफ क्लास होते वे बी तुमनों बोलोगे कि पीछे चल रहे हैं अगर कोई टॉपिक लाइफ नहीं होता उसके लिए बोलते तो समझ में भी आता चलो बी का निकालो इधर खाले इसको बी करना है समझ में आ रहे की नहीं आ रहे है बाकी लोग जिनको अटलीस मेशीन लॉर्निंग याद है मैंने यह नहीं किया चेंज फिर पूरा चेंज हो गया कुई बात नहीं I'll go and change quickly ठीक है quickly match if you want to write two centers you can write but ऐसे करके आप लोग लिख सकते हो साथ में x1 underscore a comma x2 underscore a यह confusion मत create करना कि x1 a और x1 b को साथ में लिख दो does not make any sense x1 and x2 are two coordinates of cluster a देख लो एक बाद प्लीज यह एक में थड़े करने का दूसरा method होता कि आप directly k-means function यूज करते हैं तो जिनको k-means यार नहीं है quickly we can go and check over here k-means क्या था आप x देते हो data and you give the center centers we don't have मुलब centers हमें obviously निकालने हैं तो आप लोग straight away k-means दो अच्छा x दोगे अगर centers is basically the number of clusters अब यहां पर दिक्कत यह है कि आपको अगर मैं 200 data पूरा देदू और आप वो k-means में डालोगे तो गलत होगा because clustering हमने already कर दिया है पहला 100 value एक cluster दूसरा 100 value एक cluster तो मुझे personally यह method इसमें सही जचता है बट अगर k-means यूज करना होता तो ऐसे यूज करते है k-means data जो हमारा है वो है portfolio का पहला 100 rows and first two columns x1 x2 third column ABC है वो तो नहीं जरुवत and इसके साथ आपका जो clusters centers है वो अगर 2 लिख दोगे तो गलत होगा क्यों वो 100 values को दो अलग cluster में बाट देगा आपको तो एक ही cluster चाहिए न इधर तो आप इदर 1 लिखोगे centers मलब आप बोलगे वो 100 value जो है वो पूरा 100 value एक ही cluster है तो अब आप इसको जब run करोगे तो अपने आप you get the center देखो match this with your answer it'll be same got it so that is why I said I liked the first approach because that was more technical and more logical यह भी कर सकते हैं बट यहां आपका क्या है थोड़ा देखो देखा जाए तो इसमें भी हम लोगो बहुत महनत नहीं लगा क्योंकि हमने copy-pasting करा है खाली एक को B किया बस हां कहीं mistake होने का जिससे मैंसे mistake वा बट वो realize हो गया मैंको अब रही नहीं realize होता तो वो double entry हो जाता तो इसलिए थोड़ा यहां mistake का जादा चांस है बट यह better approach है compared to this one क्यों किया समझ में आया पहला 100 अब अगर तुम लोग पूरा 200 value को लिखके 2 लिख दोगे तो यह तो अपने clusters decide कर लेगा ना cluster तो हमने decide कर रहा है कि पहला 100 value cluster यह दूसा 100 value cluster भी है समझा एक सेकंड यह क्या है हजो मत हजने का बात नहीं है यह basic indexing है यह क्या है data frame उसका आपने पहला 100 rows और पहला 2 column लिया है it's not important मैंने शुरू में ही बोला बट अगर यह आपको basic indexing नहीं समझ में आ रहे है तो everyday 4 घंटा आर पड़ो प्लीज इस point पे यह वाला column थोड़ी लेंगे हम लोग के means में हली data डालते हो आप और मैंने यह शुरू में ही बोला अगर नहीं भी बोलती this wasn't the question which I was expecting at this point clear any doubt सब जगर indexing ही use हो रहे है देख रहे हो indexing बहुत important है नहीं कर पाऊगे आगे नहीं भर पाऊगे यह method personally I don't feel is good तो इसलिए मैंने यह use कर है next part is part 3 जहां बोला है construct a new column dist b containing the Euclidean distance यह Euclidean क्या हुआ अच्छा सौरी मैंने part 3 भी skip कर दिया so Euclidean अच्छा दीके तो dist A बोला है Euclidean distance between the policy holders and the center of cluster A Euclidean distance कौन सा था बोलो shortest कि वो वाला shortest वो absolute होता है दो point है अगर S से जा रहे हो that's the absolute distance अगर आप S से जा रहे हो that's the shortest distance ठीक है चलो करो मुझे डाटना नहीं होता है पर तुमनों डाटने में मजमूर कर देता है पूरा मेंको चलो portfolio निकालो खुच से निकालो basic है यह 20 में भी कुछ नहीं है R का महलब theory का theory basic अगर आता होगा तो यह कर सकते हो this day चलो निकालो देखते हैं नो कर पाते की नहीं कैसे निकालते हैं यह Euclidean distance यह तो बता दो formula x-x1 x-x1 का whole square minus की plus plus y-y1 का whole square पूरे का root basic distance का formula जो आपने class 11 में पढ़ा है है सरी है प्राची कुछ आद्मिये प्राची झाल झाल बोलो कैसे करेंगे अधित्या बोलो स्क्वेर रूट आफ एक और ब्राकेट ठीक है पूट्फोलियो डॉलर यह तुमारा एक्सवन वाला कॉलम आ गया माइनस एक्सवन एका स्क्वेर प्लस सेम चीज एक्सटू ए प्लीज ध्यान रखना की एका कर रहे हैं और यह आपका टू हो जाएगा एवरिफिंग एल्स इस एक और आइगेस ब्राकेट मेरा अब हो गया ना नहीं सही है इसको कर दो सेम पार्ट फोर में निकालने बोला है यह एक है पार्ट थ्री में बस समझ में आ रहे है अब तुमको आशू तुम जो जिस तरीका से रिवाइस कर रहे है न वैसे रिवाइस नहीं होता है तुम लोग जो पढ़ रहे हो पई तो बात है और उससे अगर आ गया 50 marks का question जो तुम नहीं कर पाए तो तुम क्या करेगा लास्ट में रिवाइस करने से क्या होगा तुमको तो पूरा टाइम पूरा चीज को साथ में रिवाइस करने है तुम मौक कैसे देगा परसो और अगर तुम यह प्लान करेगे तुम मौक नहीं देगा नहीं क्यूं तुमको अभी ऐसा होना चीता है इस position पर कि सब तुम्हारा हो चुका है अब तुमको सब कुछ साथ में रिवाइस करने है एक्जाम में तो सब कुछ साथ में याद रखना पड़ेगा बहुत गंदर स्टेजी यूज कर रहा है तुम और लास्ट मॉमेंट तुम लोगों को पते है क्या होता है बहुत प्रेशर फील होता है खुद से भी तो समय ऐसे ही नहीं हो पाता है कुछ यह जाएगा अपना बी एक बार देख लो जाके आगया अब अगर हम लोग पॉइंट वन का बात करें तो उसका शॉर्टेस जिसन से एक के साथ ही है ऐसा कोई पॉइंट इदर दिख रहा है जिसका शुरू में पॉइंट री लोकेशन में देखो तो एक बार आ रहे है किसी में ऐसा शुरू के तो वाल्यूस में दिखी नेरा जिसका डिस्टंस ओफ बी विल बी लोवर कुछ होगा बट 71 71 हाँ 71 पॉइंट देखो डिस्टंस ओफ ए इस दिस्टंस ओफ बी तो यह क्यों जाएगा यह वाला इसको री क्लस्टर करना पड़ेगा हम लोग को पाट यहां तक क्लियर सबका आया देख लो ठीक है नव ठीक है नव अनलिस्ट साइज तो अपड़ेट अप्डेट व्यूस्टर लेबल्स बया सुछ अइच एच पॉलिसी होल्डर जिसका सेंटर नियरिस्ट है अकॉर्डिंग तु दिस्टेंस चाल्कुलेटर इन पाथ 3 इन 4 कंश्रक्टर न्यू कॉलूम विथ ग्रॉप लेबल स्टेज 2 यह हम लोगों ने किया है क्लास में सेम सम किया है तुम लोगों खुछ से करो तू देखो कुछ भी नहीं है तुम लोगों को थियोरी आल्मूस्ट यादार है तुम लोगों खाली अब आर का फंक्शन्स यूज करना है या तो ए आएगा या बी आएगा डिपेंडिंग कौन सा मिनिमम है हिंट भी दे दिया मैंने डिट वे अजने है या इस इस कर सकते दू है या इंधर इन टैनो जना हें लोगों झाल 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 ऐंड students का, GDE and all that उन्होंने किया था, so what I am trying to say, अगर एक बार आपका चलो, दो पेपर के बाद भी job लग जाता है, आपका starting salary and मान लो, जिसने 6 paper के लिए, same है, आपने starting line same ही चुना है, in terms of salary, but जिसका 6 paper है वो आपसे 10 कदम आगे है, क्यों आगे है, क्योंकि एक बार आप job में चाओ होगे न, clearing CM2, CS2 will take you at least one year, at least one year, I have lot of students of only CS2 and CM2, चलो, CM2 भूल जाओ, I am only talking about CS2, I have lot of students, जिनका job में अटक रहे, वो नहीं पढ़ पारे, बिकुस वो जॉब में मना नहीं कर सकते हैं, आप class, college, bunk कर सकते हो, आप 70% attendance रख सकते हो, आप job में 70% attendance नहीं रख सकते हैं, यहाँ अगर साथ बजे college खतम है, तो खतम है, वहाँ साथ बजे office खतम होने का मतलब नहीं कि साथ बजे आप खतम करी रहे हो, वहाँ कोई time नहीं है, कोई time नहीं है वहाँ, नाई सुभ़ जाने का और नाई शाम को आने का, यह जो 9 to 5 है, यह actualism नहीं होता है, किसी भी field में, बहुत कोई भी domain में, inactural, you are actually delaying it by another one year, why? तुमने start किया, तुम दे रहे हो every day 4-5 आज, जो अच्छा, जो already student who is working and studying and has some personal life obviously, will not be able to give that much time every day, and there are some days जोगो zero time दे पाए, weekends भी काम कराते हैं कभी-कभी on Saturdays, जब pressure का टाइम होता है, जब year end चलता है, अब ना नहीं बोल सकती कि भाई मेरा CS2 exam में बोलेगा, निकलो और में में पास, समझ रहे हो, अभी अगर term skip किया, being in college, अभी नहीं रियलाईज होगा, after two years when you will see your same friends qualifying, तब रियलाईज होगा कि वो गलती किया था दो साल पहले उसका, क्योंकि CS2 है भाई, ये छोटा मोटा paper नहीं है, CP1, SP, SA, ये सारे papers manage हो जाते हैं job के साथ, but CS2, CM2 नहीं होता है job के साथ manage, I have seen मेरे खुद के friends है, कुछ मेरे seniors है, जिनका CS2 last paper है, 14 papers done, only CS2 left, giving since 2 years, 3 years, 4 years, only left, cannot sign by, not qualified, not even associate, this is a true scenario, मैं अभी अगर वमें को 2 आस देगा, I can give you a data set of these kind of students, मत एक्टम सोचो भी माँ टर्म स्किप करने का, तुमको जी जान लगा कि 10-12 घंडा पढ़ना पढ़े ना पढ़ो, प्लीस कॉलेज में टर्म स्किप वाला जो वर्ड है ना, ये मेरे थे, हम लोगे, हम लोगे टाइम पर थाई नहीं, तुम लोगे टाइम पर जॉब्स हैं, हम लोगे टाइम पर जॉब्स नहीं थे यार, चलो बहुत कम लोग होते थे जिनका सारा फेपरS clear day अच्छा connection है, उस समय यू नीडिब दा कनेक्शन तो गेट इन्टो अं इन्टर्शिप, मेरे दो कंपनी में इंटर्वीजिप हुआ था, एक कंपनी में I went for interview, I couldn't clear the last round बट वो जो दो कंपनी में इंटर्वीजिप लगए, that was through a source as in I gave interviews and everything बट वो CV पास कराना भाई, जो हम करते हैं अब तुम लोग के लिए अब हमारे इतना अच्छा connection है, sir का इतना amazing connection है कि आप लोग को direct आता है वो offer, आपको लगते हैं कि बहुत easy था हमने group में job assist group है, हमारा हमने उसमें भेज दिया बट आपको यह नहीं पता, उसकी पीछे का क्या process है हमारे लिए हम उनसे personally बात करते हैं पूरे दिन कि आपके company में offer है, friends से, seniors से, तब जाके वो हमने बोलेंगे दो जन को offer है, हम उनको 10 CV भेजेंगे, उसमें save वो किसी को लेंगे और उनका क्या reply है तो इनका तो concept ही फालत हूँ है इनको time value of money का answer गरना नहीं आ रहा है कैसे भेजे, 6 paper clear time value of money नहीं बोल पा रहा है 6 paper clear, law of large numbers नहीं बोल पा रहा है क्या पढ़ है भाई फिर और बहुत गंदा situation हो जाता है job के बाद, paper clearing I have seen it, I have lot of friends जिनका नहीं निकल रहा है बीबी तो terms के बाला जो situation है, जो option है at least college में मतलो यार और छोटा paper तो तुम लोग job के साथ भी दे सकता है, CV1C, वो भी difficult हो जाता है बट फिर भी दे सकता है आजकल तो लोग CP1 clear कर रहे हैं, college में किसी भी एक अच्छे इंसान से पूछो तो तुम लोग से at least minimum 5 years बढ़ा है और जो qualify कर लिया है, उससे पूछना, एक साल बड़ा, जो है, जिसका भी भी papers नहीं clear है उससे जाके मत suggestion लिया करो कि क्या करें उसका खुद का paper clear नहीं है, वो तुम्हारे अच्छा कभी नहीं चाहेगा जीवन में, चाहे वो कितना भी अच्छा हो क्योंकि अगर तुम qualify करोगे, तुम उससे जादा आगे भढ़ोगे तो वो तुम्हारा अच्छा कभी life में नहीं चाहेगा be it your two years, three years senior, कभी नहीं चाहता है very bad corporate politics happen, very bad चाहे तुम दूसरे company में भी हो ना, वो तुमको यह suggest करेंगे भाई, chill कर, break ले, next time दे देना क्यों? उसका खुद का तो अटकाव है तो वो तुमको कहां से अच्छा कुछ suggestion देगा और वही किसी अच्छे इंसान से पूछो कि वो यह बोलेगा कॉलेज में जितना पेपर निकालना है उससे तुम लोगो ने अटेंड किया Sunday session same thing she said क्यों? क्योंकि उसको अब भुकतना पर रहा है as in she cleared a lot of papers बट उसका बच रहा भी भी एक paper समझ रहा हो situation एकदम मत सोचो कोई भी अगर यह सोच रहा है term skip करने का मत सोचो honestly telling you all अभी hard work कर लोगे बाद मेरे को पते I have also studied along with the job, right? it's not easy it's not at all easy और मेरे को तो please at least मती बोलना कि मैं आम एको term skip करना है being a student कोई job कर रहे है वो में से discuss कर रहे है तो समझ में भी आता है बोलो इसका क्या होगा बोलो if else पहले क्या लिखते है अपने if else में जैसे एक statement होता है condition तो portfolio dollar distance of a greater than less than whatever you feel like dollar अगर ये है तुम समझ रहे हो, तुम पुरा-पुरा type कर रही थी बहुत time लगते है उसमें straight away use tab बहुत time save होगा अगर greater है तो पहला क्या होगा otherwise क्या होगा and बस इसको run करो हो गया जाके देखो आरे एई उल्टा लिखती है क्या क्या होगा बोलो मेरा क्या गलत हुआ माम यहीं पूछे थी greater है तो चाहले सकते हैं अंहा हा है मैंने यह तरी इसको चलो भी या फिर वो भी change कर सकते थे लेस्टा कर सकते थे आई और लो ओवर्राइट कर दिया है, तहां 71 में था ना एक change, इसके बाद के बहुत सारे values चेंज हो रहे हैं, फिर नेचे बीच में एक A आ रहे हैं, तो change हुआ है, चेंज है, चेंज काउंट करने बोला चाहें, तो not equals to करके कर सकते हैं, group stage, group stage है न, group label stage 1 and group label stage 2 के बीच में not equals to करके length find कर दो हो जाएगा, not equal to कैसे होता है, explanation mark and equal to, next बोलो क्या होगा, ये था अपका part 5, generate a 2 cross 2 matrix showing the number of policy holders with each possible combinations of values of, तो वही बोल दिया बिनलो, cross table बनाने बोला है, जो हम लोग इसमें बनाते थे, basically, कितने आपके A में थे पहले, तो यहां आपका rows ले लो, group label stage 1, यहां ले लो, group label stage 2, कौन सा function, very basic, confusion matrix किया था याद है, उसमें table function यूज किया था याद है, उसमें टेबल फंक्शन यूज किया था याद है, पहली करना, dollar, this, comma, ठिक है, तो basically पहले stage, group A में, पहले 70 policy holders थे, 100 ही थे, obviously, बट अब वो 70 इधर भी है, और बाकी जो पहले 30 A में थे, वो B में चले गए, तो सबसे जादा shift A से B में हुआ है, दिख रहा है, रूखो, अब दिख रहा है answer, सबसे जादा shift A से B में हुआ है, तो B में अभी कितने होगे total हम लोगे current 127 और इसमें 73, most of them have shifted to cluster B, अब second step हमें पता है, यह निकालने बूलेंगे, अच्छा comment बोला है, comment on the matrix with reference to how the cluster have changed, तो क्या-क्या comment करोगे, कि पहले दोनों में 100-100 था, अभी एक में 73 है, एक में 127 है, यह एक पहला comment हुआ, दूसरा comment बोल सकते हैं, 70 policy holders जो पहले A में थे, वो अभी भी A में है, उसमें से खाली 30, B में चले गए, 97 पहले जो B में थे, अभी भी B में है, तो 70 और 97 change नहीं हुए, अब कौन से हैं वो नहीं पता, बट इतने नहीं हुए, तो टोटल 33 changes हुआ है, 30 A से B और 3 B से 200, यह पूरा adds up to 200, तुम यह बुलेगा 70 पहले A में था, अभी भी A में है, 97 पहले B में था, अभी भी B में है, तो टोटल these many values have not changed, 30 have moved from A to B, 3 have moved from B to A. 7 is comment, type करो पूरा comment, हाँ हाँ जाओ तुम जाओ, आगे का खुछ से देख के समझ में आ जाएगा, comment on the matrix generated, यह हो गया, plot the column X1 of the data set portfolio against X2 with X1 on the X, ठीक है, using two distinct colors to identify cluster A and B, करो, using second-vala clusters, not first-vala clusters, जाओ, जाओ, कैसे करेंगे coloring, बाई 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 तुम्हों लिखो स्टाट तो करो कुछ तो बना नहां इतना क्यों डर है यह थोड़ा complicated था यह पार्ट क्योंकि हम लोग ना जब ggplot यूज करते हैं तुम्हों के syllabus में निया package उसे बहुत easy हो जाते है बट वो बहुत फिर अलग high five हो जाएगा तुम्हों के syllabus में तुम्हों के syllabus में से लिए नहीं खुसाया वो चीज basically जितने bees है उसको आप red assign कर दो color जितने a's है उसको आप color blue assign कर दो और फिर वो vector जो आपने color का बना है वो plot में डाल दो each individual point तो मैंसे नहीं कर सकता कि पहले 100 red है दूसरे 100 blue है नहीं कर सकता for this चाहिए ना तो जो भी आपके पहला point अगर यह है तो जहां a's है वो गया red जहां b's है वो गया blue उस हो गया they will plot anyways 0.1-0.200 so if you first create a plot let us first create a plot and don't create any confusion x1 ठीक है comma portfolio dollar x2 बन रहा है अब हमें चाहिए दिख भी रहा है चलो एक कोई a होगा एक कोई b होगा कौन सा a होना चाहिए वो पता नहीं है अभी तक वो centers देके समझा जाजेगा किसका centers कम है जो भी तो एक जो a है और जो भी b है पहले तो तो तुम लोग जो भी देना है title vital वो दे दो अब मैंने जो बोला जाना color का एक color vector बनाते हैं उस vector में जितने भी एक काम करो ना अलग से बनो color vector ये एक vector है जितने भी आपके portfolio dollar ये है equal to equal to एक second रुको a हाँ वही करना होगा उसको हम assign करेंगे red चलो a को red करते हैं बाकी को if else ले लो नहीं तो दो अलग करना पड़ता उसको हम assign करेंगे red और बाकियों को हम assign करेंगे blue ठीक है तो इससे क्या हुआ जितने भी values आपके a थे वो red में चले गए बाकी b is blue में चले गए ठीक है ना ये ब्रन करो तो आपके हर point को एक color assign हो गया अब क्या होता है समझना हम लोग color में क्या करते थे straight away straight away ऐसे नहीं लिख दे थे red तो सारे red हो जाते थे now for each 200 values if you make a vector over here and give 200 colors you will get 200 different colors for each point so now this is a vector if I run this colvec this is a vector of 200 values each with a color red or blue that vector you are putting in over here col underscore vec I am stage 2 तो ये भी change ये भी change ठीक है पहले देख रहे है किसे गरबड आ रहा था पहले वाला महला mixed था अजीब सा अभी सही है if you want now you can adjust everything like give a title title में लिख सकते हो x1 against x2 with group level stage 2 clusters policy holder cluster अब यहां पर सबसे ज्यादा important हो जाते है legend देना क्योंकि examiner को नहीं पता कि कौन सा क्या है कहां दे legend या तो देखो ये थोड़ा हल्का space इधर है थोड़ा हल्का space इधर भी है middle वाला तो I don't know किधर आएगा इधर भी दे सकते left middle होता है कि नहीं पता नहीं मुझे left bottom right या top right whatever देख लेंगे अगर नहीं अच्छा लगया तो change करतेंगे चिके नहीं पहला पहला cluster A नहीं क्लिवर है तो प्लीज पूछलो ये वाला तुमको क्लिवर है इशा और point के लिए PCH one if you remember was for goal वाला point नहीं आदा है तो देख सकते हो ये red blue color क्यों नहीं लिया भाई ओ color नहीं लिखे ये मेरा mistake हो रहा भी पता नहीं क्यों सब्सक्राइब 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 कोई point उसके ऊपर ना आगयो legend के नहीं आया क्लिवर कैसे करते हैं जब हम लोग ये plot function बनाते हैं तो हम लोग कोई आज नया चीज सीखने को मिला जब हमने पूरा CS1 पढ़ लिया पूरा CS2 पढ़ लिया उसके बाद कि ये जो color होता था खाली एक जरूरी नहीं है हो जब आप एक लिखते हो मतलब वो हर value का एक ही ले लेता है वो उसको उसी vector में बना लेता है बट आप हर value का अपना एक color दे सकते हो आप हर एक पुएंट और दे सकते हूं वाप आप लिया पॉइच पॉइंट धूरा जहांपे इस भी आप रू करके आप लिया खिट यहां पर रूप अ जहांपे स्टेज अ है बिदग्र। नियुक्टेश को पॉइंट अट है तो लिग्रू करके रूमने किया और X-axis वा-axis भी लेबल कर सकते हूँ, X1, X2, your wish. लास्ट में बोला है, तो ओविसली कमेंट ही करने बोलेगा, the analyst decides to stop at this stage, as a final set of cluster labels, comment on this decision, तो उसने बोल दिया कि भाई, अब हम stop कर रहे हैं, अब हम और दुबारा क्या करना होगा, centered होना पड़ेगा, फिट दुबारा, तो इस पर आप क्या कमेंट कर सकते हूँ, यहाँ देख के reasonably लग रहा है कि कब आपको वो reasonable लगना चाहिए, जैसे यहाँ, जो हमने group stage मैंने भूल से 1 कर दिया था, तो blue and red mix हो रहे हैं, मतलब एक cluster में आपको 2 दिख रहे हैं, तो ideally, by just looking at the graph, you should stop, जो आप clear demarkation कर पाओ, between two different groups, which we can see कि उपर वाला blue है, नेचे वाला red है, and we can clearly say for red cluster, the values of x1 is, x2 के लिए हमनों बूलेंगे value is on the lower half, and x1 में जादा demarkation नहीं है, because most of the values are concentrated in the middle only, but अगर हम लोग centers निकाले दोनों का, centers निकालोगे तो देखो कि x2 for blue is high, and x2 for red is low, हाँ, तो एक demarkation बन गया, अगर suppose x2 is age, तो clearly दिख रहे हैं, कि जिनका lower age है, वो cluster A में जाएंगे, जिनका higher age है, वो cluster B में जाएंगे, चिक है, तुमको नहीं समझ में आरे हैं, तुम चला जाओ, तुम तो, हाँ, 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 जाँ, तुम topic नहीं कहें, तो मुझ अधर अपना पड़ो जाके, anyways, अब हम end करने वालें, class, x1, x1 के लिए हम लोग नहीं बोल सकते, विकर जोनों में, middle में, बहुत सारे values दिख रहे, but clear demarkation दिख रहे है, कहीं भी दिख रहे है कि blue में red आ गया, red में blue, I don't think so, but there are a few points, like there are three points, which are very close to cluster B, so, हो सकता था कि वापस एक iteration करके, देख सकते थे, just to be sure, कि कोई भी एक point इदर उदर नहीं जा रहा, अगर वो नहीं जाता, तो ये सही है, तो एक और करना बनता था, because of these three points, which are closer to your B, चीक है, एक बाद quick, let's read the answer, हाँ, वो भी बोल सकते हो, फिर हम लोगो और भी चेक करना चाहिए, हम लोगो क्या चेक करना चाहिए, हम लोगो, between the sums, between sum of squares and within sum of squares check करना चाहिए, हम लोगो ने किया है, k-means run करके पहले class में, तो अगर within sum of squares should be low, and between sum of squares should be, within should be less, and between should be high, within cluster, sum of squares should be low, and between should be high, तो वो भी एक check था, तो वो भी आपको लिखना उतु लिख सकते है, the graph shows, two sets, देखलो, read करो ये बार, however, analyst did not check the convergence, तो वो convergence का मतलब एक और iteration run करो, if there is no change in the point from one to one cluster, तो वो होता, the top 3, ये वाला, यसी चीज के लिए बोल रहा है, कि ये जो top 3 points हमें दिख रहे है, आरे, ये जो top 3 points दिख रहे हैं, 1, 2, 3, इसके लिए बोल रहा है कि, जो top 3, A policy holders है, they might be best assigned to B, the analyst could potentially improve the result by updating the centers, recalculating the distance, again basically carrying out the entire iteration, and you have to explain, कैसे करना है, क्योंकि this is of how much marks, 6 marks, so you need to at least give good 10 points, तो वो कैसे होता, वापस से centers निकालता, वापस distance calculate करता, वापस उसको recluster करता, तो वो दिखता, चेंज हो रहा है, अगर चेंज होआ, वापस उसको करना पता, क्योंकि convergence नहीं मीट होता है, चेंज है, तो इसको read करो पूरा, all right, चेंज है, let's do it till here for today, then we'll next class में, finish the rest of the parts, झालता है,